कहानियों की क्यारी में प्रस्तूत है कार्थिक मास महात्म कथा अध्याय पाच प्रभू मुझे सहारा है तेरा जक्के पालनहार कार्थिक मास महात्म की कथा करूं विश्टार राजा पृथु बोले हे नारज जी आपके कार्थिक मास में असनान का फल कहा अब अन्य मासों में बिधी पुर्वकस्नान करने की बिधी नियम और उद्यापन की बिधी विबत लाईए। देवर्सी नारत ने कहा, हे राजन, आप भगवान बिश्नु के अंसे से उत्पन हुए है। अतहिया बात आपको ग्याथी है, फिर भी आपको यतोचित बिधान बताता हूँ। तोड़ना चाहिए, हे बनस्पत्ति, आप मुझे आयू, कृती, तेज, प्रज्या, पशू, शंपत्ति, महाग्यान, बुद्धी और विध्या प्रदान करो। इस प्रकार उचारन करके ब्रिक्ष से बारा हंगुल की दातुन ले, दोधवाले ब्रिक्ष की दातुन नहीं लेना चाहिए। इसी प्रकार का पास काटेदार ब्रिक्ष धा जले हुए ब्रिक्ष से भी दातुन लेना मना है, जिससे उत्तम गंधाती हो और जिसकी टहनी कोमल हो, ऐसे ही ब्रिक्ष से दंतधावन प्रहन करना चाहिए। ततपश्षात भली भाती हस्नान करके फूल माला चंदन और पान आदी पूजा की सामगरी लेकर प्रशन चीतवा भक्ती पुरुवक्षिवालाय में जाकर सभी देवी देबताओं की यर्ग्य अच्मनिये आदी बस्तूँ से प्रिथक पूजा करके प्रार्थना करना चाह मंदिर में जो गायक भगवान स्री हरी का किरतन करने आए हो उनका माला चंदन तामबुल आदिशे पूजन करना चाहिए क्योंकि देवालेयों में भगवान बिश्णु को अपनी तपश्या योग और दान द्वारा प्रशन करते थे परन्तु कल्योग में भगवत गुनग इसका उतर देते हुए भगवान ने कहा हे नारद मैं बैकुन ठीया योगियों के हिर्दे में ही निवास नहीं करता अपे तु जहां मेरे भगत मेरा किरतन करते हैं मैं वहाँ निवास करता हूँ जो मनुशे चंदन मालादी से मेरे भगतों का पूजन करते हैं उनसे मेरी ऐसे प्रिती है जैसे कि मेरे पूजन से भी नहीं हो शकती नाराज जी ने फिर कहा सिरीस धतुरा गिर्जा चमेली केसर कंदार और कठल के फूलों वा चावल के से भगवान विश्णू की पूजा नहीं करनी चाहिए अड़हल कंद गिरिश जूही मालती और केवड़ा के भगवान से छमा प्रार्थना आवश्य करनी चाहिए यथा हे सुरेश्वर हे देव न मैं मंत्र जानता हूं न क्रिया मैं भक्ति से भी हीन हूं मैंने जो कुछ भी आपकी पूजा की है उसे पूरा करें ऐसी प्रार्थना करने की पश्चात शस्टांग प्रणाम करके भग के सभी सुखों को भोगते हुए अंत में मुक्ति को प्राप्त करते हैं